नमस्कार दोस्तों, आपका आपके अपने चैनल में स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे आज के यानी कि सतारह नवंबर के कुछ एक महत्वपूर्ण एजुकेशनल एंड एम्प्लॉयमेंट अपडेट्स के बारे में, जिसमें जो आपके मेन अपडेट रहेंगे वो रहेगा Sardar Patel university Mandi examination form जो आपके 2022 है उससे संबंधित एक महत्वपूर्ण अपडेट आया हुआ है, उसके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ Himachal Pradesh staff selection commission Hamirpur की परीक्षाओं के शेड्यूल में जो है वो चेंज हुआ है, तो उसके बारे में बात करेंगे। इसी के साथ HPU से संबंधित कुछ एक अपडेट है उनके बारे में बात करेंगे। साथ में ही जो है वो टेट के शेड्यूल में भी जो है यहाँ पे बदलाव हुआ है उसके बारे में बात करेंगे। साथ में ही यहाँ पे पॉलिटेक्निकल और जो आपकी डिप्लोमा इन फार्मेसी है उसकी जो सीटें हैं वो खाली रह गई हैं, तो उसके लिए यहाँ पे एक स्पेशल राउंड होने वाला है काउंसलिंग का, उस पे बात करेंगे। और साथ में ही जो है वो जेबीटी के 1900 पद जो है वो बैच वाइज भरे जाएंगे, इस पे एक बड़ा अपडेट आया हुआ है। तो आज की वीडियो में इन सभी अपडेट्स के बारे में जो है वो बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें HPU की, तो HPU को यूजीसी से नहीं मिलेगा फंड। तो इस बार जो है वो नैका की टीम HPU में इंस्पेक्शन के लिए आई हुई थी और HPU को इस बार उम्मीद थी कि उनको यहाँ पे ए प्लस जो है वो ग्रेड मिलेगा, लेकिन HPU की इन सभी उम्मीदों पे यहाँ पे पानी जो है वो फिर गया, क्योंकि इस बार जो नैका की टीम थी उन्होंने इंस्पेक्शन में HPU का सीजीपीए जो है वो कम कर दिया। तो इस वजह से जो है वो इस बार HPU को यूजीसी से फंडिंग नहीं मिल पाएगी। और यहाँ पे जो नैका ने HPU का सीजीपीए कम किया है उसकी सबसे मेन वजह रही छात्रों को मिलने वाली सुविधाएं। तो यहाँ पे HPU का जो रिजल्ट था वो टाइमली नहीं निकलता था और जो छात्र थे उनको भी जो है वो प्रॉपर सुविधाएं यहाँ पे नहीं मिल पाती थी। जैसे आप लोगों ने भी देखा तो होगा कि आप HPU कॉल करते हो आपकी कॉल पिक नहीं करते हैं, छात्र यहाँ पे परेशान रहते हैं हमेशा, छात्रों को यहाँ पे जो है उनका रिजल्ट टाइम पे नहीं आता। तो इन सभी असुविधाओं की वजह से यहाँ पे HPU का सीजीपीए कम हुआ है, उनको यहाँ पे नुकसान हुआ है। और यहाँ पे जो नेका है उन्होंने उनको जो है इस बार भी ए प्लस ग्रेड यहाँ पे सॉरी ए ग्रेड ही दिया और उनका सीजीपीए भी कम किया, जिसकी वजह से इस बार HPU को यूजीसी से फंडिंग नहीं हो पाएगी। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका Himachal Pradesh board of school education Dharamshala से रहने वाला है। तो यहाँ पे Himachal Pradesh board of school education Dharamshala ने हाई कोर्ट की परीक्षाओं के चलते टेट के एग्ज़ाम के शेड्यूल में जो है वो बदलाव किया है। तो अगर हम यहाँ पे ऑफिशियल नोटिफिकेशन की बात भी करें तो यहाँ पे आप लोग अपनी स्क्रीन पे देख सकते हो कि जो यहाँ पे टेट के एग्ज़ाम होने हैं उनकी परीक्षाओं के शेड्यूल में यहाँ पे चेंज जो है वो हुआ है। अगर हम यहाँ पे जेबीटी और शास्त्री टेट की बात करें तो उनका एग्ज़ाम अब जो है वो 10 दिसंबर को होगा। इसी के साथ जो आपका टीजीटी आर्ट और टीजीटी मेडिकल टेट है उनका एग्ज़ाम यहाँ पे 11 दिसंबर को होगा। इसी के साथ टीजीटी नॉन मेडिकल और लैंग्वेज टीचर टेट जो है वो 12 दिसंबर को यहाँ पे निर्धारित किया गया है। इसी के साथ पंजाबी टेट और उर्दू टेट की बात करें तो ये दो एग्ज़ाम जो है वो पच्चीस दिसंबर को जो है वो अब होंगे।
नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो Himachal Pradesh technical education board की तरफ से जो है वो पॉलिटेक्निकल और डी फार्मेसी के लिए जो काउंसलिंग करवाई जा रही थी उसमें जो है अभी भी यहाँ पे पॉलिटेक्निकल की दो और जो आपका डी फार्मेसी है उसकी 66 सीटें जो है वो खाली रह गई हैं। तो इसके लिए जो है वो अब Himachal Pradesh technical education board 19 नवंबर को स्पेशल राउंड काउंसलिंग जो है वो करवाएगा। तो इसके लिए जो भी इच्छुक अभ्यर्थी हैं, उम्मीदवार हैं, वे जिन भी इंस्टीट्यूट्स में यहाँ पे खाली सीटें रह गई हैं उनमें उनको 19 नवंबर को व्यक्तिगत यानी कि खुद वहाँ पे जाना पड़ेगा और काउंसलिंग में जो है वो पार्टिसिपेट करना पड़ेगा। तो उसके लिए जो भी फीस निर्धारित की गई होगी काउंसलिंग की वो उनको वहाँ पे पे करनी पड़ेगी। और जो भी यहाँ पे इच्छुक अभ्यर्थी हैं उनको सुबह नौ बजे से लेके जो है वो बारह बजे तक जिन भी इंस्टीट्यूट में वो एडमिशन लेना चाहते हैं वहाँ पे जाना होगा और अपने फॉर्म वहाँ पे सबमिट करवाने होंगे। इसके बाद जो है वो दोपहर डेढ़ बजे मेरिट लिस्ट लग जाएगी और उसके बाद जो है वो छात्रों को यहाँ पे जो है वो एडमिशन मिल जाएगी। तो ये एडमिशन जो है वो उन्हीं कॉलेजेस में मिलेगी जहाँ पे सीटें खाली रह गई हैं। तो जो भी यहाँ पे इच्छुक अभ्यर्थी हैं, जो भी यहाँ पे पॉलिटेक्निकल और डिप्लोमा इन फार्मेसी में एडमिशन लेना चाहते हैं, वो जल्दी से यहाँ पे 19 नवंबर को तैयारी अपनी कर ले और जो भी इंस्टीट्यूट है पता कर ले कि कहाँ कहाँ ये सीटें खाली रह गई हैं, तो वहाँ पे जाके जो है वो काउंसलिंग में पार्टिसिपेट कर लें और उसके बाद जो है वो वहाँ पे उनको एडमिशन मिल जाए। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो जेबीटी टैट विवाद में बोर्ड ने झाड़ा पल्ला। तो आप लोग आप लोगों को पता ही है कि जेबीटी टैट के लिए जो बीएड है उनको भी यहाँ पे एलिजिबल कर दिया गया था, जिसके कारण जो है वो यहाँ पे जो भी जेबीटी प्रशिक्षु हैं या जो भी जिन्होंने जेबीटी करी हुई है वहाँ पे वो प्रदर्शन कर रहे थे। तो यहाँ पे जो Himachal Pradesh board of school education है उन्होंने यहाँ पे स्पष्ट किया है कि ये जो नियमों में बदलाव हुआ है उनको यहाँ पे जो एजुकेशन निदेशालय है उन्होंने यहाँ पे निर्देश दिए थे और ये जो बदलाव हुए हैं उन्हीं के कहने पे हुए हैं। इसमें बोर्ड का कोई भी यहाँ पे लेना देना नहीं है। यहाँ पे सिर्फ जो बोर्ड है वो जो आपका एचपी बोर्ड है वो जस्ट यहाँ पे एग्ज़ाम ही कंडक्ट करवाता है। रूल एंड रेगुलेशन जो है वो एजुकेशनल जो भी आपका डिपार्टमेंट है वहीं से आते हैं। तो इसमें जो है वो बोर्ड ने जो है बोला है कि इसमें हमारा कोई लेना देना नहीं है, हम तो वैसे ही एग्ज़ाम कंडक्ट करवाएंगे जैसे जो है वो एजुकेशनल यहाँ पे जो भी आपके निदेशालय है जो बोलेगा उसके ही अकॉर्डिंग यहाँ पे एग्ज़ाम जो है वो। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो बैच वाइज भरे जाएंगे जेबीटी के 1900 पद। आप आप लोगों को पता ही है कि पहले भी जेबीटी के पद भरे जा रहे थे, लेकिन चुनाव लगने के कारण यहाँ पे चुनाव आचार संहिता लग गई थी, जिसके कारण ये भर्ती जो है वो रुक गई थी। अब बैच वाइज जो है फिर से ये शेड्यूल जो है वो जारी हो जाएगा और इन बैच वाइज पदों को भरने के लिए जो है फिर से यहाँ पे प्रक्रिया चल पड़ेगी। तो इसके लिए जो जिन्होंने डी एल एड या जेबीटी करी है वो भी एलिजिबल है और इसी के साथ जिन्होंने बी एड करी है और जो टैट पास है जेबीटी का वो भी इस बैच वाइज भर्ती के लिए जो है वो एलिजिबल होंगे। तो ये जो बैच वाइज भर्ती है इस, इसके रिगार्डिंग प्रारंभिक शिक्षा विभाग को जो है वो यहाँ पे रिपोर्ट सौंप दी गई है, उनसे परमिशन मांगी है। तो जैसे ये परमिशन मिल जाती है शिक्षा विभाग को, तो वो जल्द ही यहाँ पे जो है वो जेबीटी के उन्नीस सौ पद भरे भरेगा। और इसमें जो है वो डीएलएड और जो बीएड है जिन्होंने जेबीटी करी है, ये दोनों जो है वो एलिजिबल होंगे। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट भी आपका Himachal Pradesh board of school education Dharamshala से ही रहने वाला है। तो यहाँ पे Himachal Pradesh board of school education Dharamshala ने शीतकालीन अवकाश वाले स्कूलों की तीसरी, पाँचवीं और आठवीं कक्षा की डेट शीट जो है वो जारी कर दी है। तो यहाँ पे जो ये डेट शीट है आप लोग जो है वो Himachal Pradesh board of school education Dharamshala की वेबसाइट पर जाके जो है वो चेक कर सकते। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर से रहने वाला है। तो यहाँ पे हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर ने भी जो है वो अपनी एग्जाम शेड्यूल में यहाँ पे चेंज किया हुआ है। तो अब, अब यहाँ पे अगर हम लोग इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन की बात करें तो ये आपका जो है वो हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो इसमें भी आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे कुछ एक जो एग्ज़ाम होने हैं उनके शेड्यूल में यहाँ पे चेंज जो है वो हुआ है। तो जैसे सबसे पहले अगर हम लोग यहाँ पे बात करें junior office assistant IT post code nine six five की, तो उनका एग्ज़ाम पहले चार दिसंबर को था, तो अब ये एग्ज़ाम जो है वो पच्चीस दिसंबर को यहाँ पे होगा। इसी के साथ कंप्यूटर ऑपरेटर का एग्ज़ाम जो पहले अठारह दिसंबर को था, अब यहाँ पे एक जनवरी को जो है वो होगा। इसी के साथ स्टेनोटाइपिस्ट का जो एग्ज़ाम अठारह दिसंबर को था वो भी अब एक जनवरी को होगा। इसी के साथ स्टेनोटाइपिस्ट पोस्ट कोड 995 का जो एग्ज़ाम पहले 25 दिसंबर को यहाँ पे रखा गया था, अब जो है वो यहाँ पे जो है वो चार दिसंबर को होगा। इसी के साथ laboratory assistant post code nine five nine का जो एग्ज़ाम पहले 25 दिसंबर को था, अब 28 दिसंबर को होगा। इसी के साथ जे ओ I T, इसी के साथ जो इसमें ऑर्थोपेडिक हैंडीकैप्ड के लिए पोस्ट निकली हुई थी, तो उनका एग्ज़ाम पहले 6 दिसंबर को था, अब ये 28 दिसंबर को होगा। इसी के साथ जो है वो पोस्ट कोड 1008 और 1009 क्लर्क एलडीआर, दोनों पोस्टें क्लर्क एलडीआर की हैं, तो इनके एग्ज़ाम जो हैं वो पहले नहीं थे, लेकिन ये नया शेड्यूल आया हुआ है, तो ये यहाँ पे उनतीस दिसंबर को जो है वो निर्धारित किए गए। नेक्स्ट अपडेट की बात करें तो नेक्स्ट अपडेट जो है वो आपका Himachal Pradesh public service commission Shimla से रहने वाला है। तो यहाँ पे Himachal Pradesh public service commission ने जो है वो असिस्टेंट प्रोफेसर की स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए जो परीक्षाएँ होनी हैं उनकी तिथियाँ यहाँ पे जो है वो जारी कर दी हैं। तो ये टेस्ट जो है वो सताईस से लेके जो है वो पाँच दिसंबर तक चलेंगे। बाकी इसके रिगार्डिंग जो भी ऑफिशियल अपडेट है, जो भी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, वो आपको Himachal Pradesh public service commission की वेबसाइट पर जो है वो, वो मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर अब हम लोग यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी की बात करें तो आप लोगों को पता ही है कि यहाँ पे सरदार पटेल यूनिवर्सिटी मंडी के एग्जामिनेशन रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो हैं वो भरे जा रहे हैं। तो इन फॉर्म को भरने के लिए जो लास्ट डेट है उसको बढ़ा के यहाँ पे 19 नवंबर कर दिया है। तो जब भी अभी भी यहाँ पे साइट में प्रॉब्लम चल रही है और कुछ एक छात्रों को यहाँ पे या सभी छात्रों को यहाँ पे प्रॉब्लम्स आ रही है, उनको दिक्कत आ रही है, उनकी फ़ीस कट जा रही है, लेकिन वहाँ पे फॉर्म कन्फर्म नहीं हो रहा है या किसी को कुछ और प्रॉब्लम आ रही है, तो अब ये साइट इशू चला हुआ है। आप लोगों ने टेंशन नहीं लेनी है। जैसे ये साइट इशू सही होगा आप लोगों को फॉर्म जो है वो प्रॉपर तरीके से सबमिट हो जाएगा। अगर ये साइट इशू जो है वो उन्नीस तक सबमिट नहीं होता है तो मोस्ट प्रोबेबली यहाँ पे फिर से डेट जो है वो एक्सटेंड हो सकती है। और इसी के साथ जो करेक्शन के लिए जो पोर्टल है वो भी ओपन हो गया है। तो ये करेक्शन आपकी 16 से 18 जो नवंबर है तब तक चलेगी, या मे बी अब जैसे लास्ट डेट यहाँ पे 19 इन्होंने नवंबर रखी गई है इन्होंने फॉर्म भरने की, तो यह 19 नवंबर के बाद भी यहाँ पे जो आपकी करेक्शन वो होती रहेगी। Because यहाँ पे कुछ एक जो है वो 19 को भरेंगे तो वहाँ पे भी मिस्टेक हो सकती है। तो मे बी अब जब तक ये डेट रहे रहेगी फॉर्म फिल करने की, उसी तक जो है वो आपको करेक्शन भी कर सकते हो। तो आपने ये करेक्शन कैसे करनी है इस पर मैंने एक सेपरेट वीडियो भी बनाई है, जिसका लिंक जो है मैं आपको आई बटन पर दे दूँगा। तो वहाँ पर जाके जो है वो आप चेक कर सकते हो कि आपने जो अपने फॉर्म में अगर कहीं पर कोई मिस्टेक हुई है तो उसको कैसे करेक्ट करना है। तो लास्ट में अगर हम लोग यहाँ पे बात करें HPU UpdatesTET की, तो यहाँ पे एचपीयू ने जो है वो प्रभाकर पार्क शास्त्री और आचार्य के जो सप्लीमेंट्री एग्ज़ाम होने हैं उनकी डेट शीट जो है वो जारी कर दी है। तो इन कोर्सेज से संबंधित जो भी स्टूडेंट है वो जल्दी से अपनी यहाँ पे डेट शीट जो है वो चेक कर लें। और आप लास्ट में अगर हम लोग बात करें HPU PG examination की, तो यहाँ पे जो एचपीयू के पीजी के एग्ज़ाम है वो दिसंबर लास्ट तक यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगे और इसके रिगार्डिंग जो भी फॉर्म फिल होगा उसका नोटिफिकेशन यहाँ पे जल्दी ही आपको देखने को मिल सकता है। तो जब भी ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन आएगा मैं बाय वीडियो आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और बाकी जो आपके एग्जाम है वो दिसंबर लास्ट तक यहाँ पे स्टार्ट जो है वो हो जाएंगे। दोस्तों ये थे हमारे कुछ एक अपडेट। अगर आपको यहाँ पे फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है या कोई भी आपका डाउट है तो आप लोगों ने मेरे telegram group को ज्वाइन कर लेना है, जिसका लिंक जो है मैं आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और उसके बाद जैसे ही आप मेरे telegram group को ज्वाइन करते हो उसके बाद आप लोगों ने मुझे जो है वो पर्सनली मैसेज वहाँ पे कर देना है, जो भी आपका प्रॉब्लम होगी या जो भी आपकी डाउट होगा उसको उसके बाद मैं दूर करने की पूरी कोशिश करूँगा। तो दोस्तों ये थे मेरी आज के कुछ एक अपडेट। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें तथा ऐसे अपडेट्स के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद।